नमस्कार, जय माता दी। SSI TUBE में एक बार फिर स्वागत करते हैं। मैं देवेंद्र सिंह लड्डू। इस वक्त हम हैं छोटी पटन देवी, पटना सिटी पटना साहिब में है। छोटी पटन देवी और बड़ी पटन देवी का इतिहास बहुत ही पुराना है, खास करके इससे पाटलिपुत्र की धरती पे। अब जानते हैं इनके इतिहास पे। वैसे भी देखा जाता है तो बड़ी पटन देवी शक्तिपीठ है और छोटी पटन देवी सिद्ध शक्तिपीठ है। तो सिद्ध शक्तिपीठ का कुछ इतिहास है। हम यहाँ के पुरोहित से भी जानकारी लेंगे कि बाबा सिद्ध शक्तिपीठ और साथ ही यहाँ पिंडी भी है, बहुत बड़ी इतिहास है। हम उन इतिहासों को खंगालने की कोशिश में रहेंगे। माता रानी का एक अंग यहाँ है और देश दुनिया से तमाम लोग आते हैं यहाँ पे, श्रद्धा से, सच्चे मन से, उनकी सारी मनोकामना पूर्ण होती है। बहुत दिलचस्प है, बहुत तरह की यहाँ पे मूर्तियाँ हैं। उन मूर्तियों के भी बारे में भी हम जानकारी लेंगे कि मूर्तियाँ कहाँ से लाई गई है, क्या खुदाई में मिली है या फिर कहीं और दूसरे मंदिर से मंगाई गई है। ये तमाम चीज़ों से हम आपको अवगत करवाएंगे।
आचार्य अभिषेक अनंत द्विवेदी, पीठाचार्य सिद्ध शक्ति पीठ श्री श्री छोटी पटन देवी जी मंदिर।
बाबा एक बात करना है क्या कि सिद्ध शक्तिपीठ का क्या इतिहास है जो दूर दराज से लोग दर्शन करने आते हैं?
सिद्ध शक्ति सिद्ध शक्ति पीठ का इतिहास आज आदि अनादिकाल से चला आ रहा है। जिस समय दक्ष प्रजापति के यहाँ यज्ञ हुआ था, देवताओं के सेनानायक जब बने थे दक्ष प्रजापति, तो उन्होंने एक बहुत बड़ा महायज्ञ का आयोजन किया था। उस यज्ञ में सभी देवी देवताओं को आमंत्रित किया गया, ऋषियों मुनियों सभी को आमंत्रित किया गया। जितने भी संसार के त्रिलोक के देवता थे, मुनि थे, ऋषि थे, यक्ष गंधर्व सभी आमंत्रित हुए, परंतु अपने ही दामाद भगवान शंकर को दक्ष प्रजापति ने आमंत्रण नहीं दिया। जब दामाद को आमंत्रण मिला ही नहीं और बेटी जो सती थी उनकी, और शिव जी की पत्नी का नाम पहला सती हुआ, दूसरा पार्वती हुआ। तो सती कहें कि हमारे पिता के यहाँ यज्ञ है, यज्ञ में तो हम जाएंगे ही, क्योंकि पिता के यहाँ निमंत्रण की कोई आवश्यकता नहीं होती। शिव जी ने कहा कि बिना बुलाए न जाओ भवानी, ना मिले तो ही पीढ़ा पानी। बिना बुलाए भवानी कहीं नहीं जाना चाहिए, पिता के घर में ही बिना बुलाए नहीं जाना चाहिए। बिना बुलाए जाने से सम्मान नहीं मिलता, इसलिए आप मत जाइए। परंतु माता सती ने अपने पति भगवान शिव का जो है बात नहीं मानकर, उनकी बात न मानकर कहा कि हमारे पिता के यहाँ यज्ञ है, इसलिए मैं अवश्य जाऊंगी, और चलेगी, चली गई। वहाँ सभी देवताओं के लिए अंश निकाला गया, पूजा की गई, सभी लोगों का स्वागत किया जा रहा था। और सती माता जब पहुंची तो पिता माता कोई नहीं, कोई परिवार इनसे कुछ नहीं बोल रहा है, क्योंकि बिना बुलाए गई थी, इनसे कोई कुछ नहीं बोल रहा है। और वहाँ भगवान शिव की पूजा भी नहीं हुई, क्योंकि भगवान शिव से दक्ष प्रजापति द्वेष रखते थे। द्वेष के कारण उन्होंने भगवान शंकर की पूजा भी यज्ञ में नहीं की। अपने पति भगवान शिव का अपमान जब देखा माता सती ने, तो क्रोध उत्पन्न हुआ उनमें और वो क्रोध की अग्नि में जल गए। लोग कहते हैं कि यज्ञ अग्नि में कुंड, कुंड में यज्ञाग्नि कुंड केवल जो है प्रत्यक्ष जो है दिखाई पड़ा, लेकिन अपने ही अग्नि में वो प्रज्वलित हो गई। और प्रज्वलित जब हो गई, जल गई, तो सती के जले हुए शरीर को अपने कंधे पर लेकर शिवजी पूरे संसार में, त्रिलोक में भ्रमण करने लगे। शिवजी विक्षिप्त हो गए थे एक तरह से। तो सभी देवतागण भगवान विष्णु के पास गए, प्रार्थना करने लगे कि जब शिव जी की स्थिति यह रहेगी तो संसार नष्ट हो जाएगा प्रभु, संसार की रक्षा के लिए आप किस कोई उपाय करें। तो भगवान विष्णु ने अपने चक्र सुदर्शन को प्रणाम किया। क्योंकि भगवान विष्णु का जो चक्र सुदर्शन है वह भगवान शिव ने ही उन्हें प्रदान किया है, भगवान शिव ने ही उन्हें दिया है। उन्होंने मन ही मन जो है भगवान शिव को प्रणाम किया और सुदर्शन यंत्र चक्र को जो है प्रणाम करके अपने सुदर्शन चक्र को आज्ञा दिया कि सती के अंग को पीछे से काट दीजिए। सती के अंग को धीरे धीरे काटना जो है जब शुरू किया चक्र सुदर्शन ने, और सती का अंग जहां जहां वो खंड गिरा वहां शक्तिपीठ की स्थापना हुई। मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में श्लोक इसका है, मागधे दक्ष जंघास्तु व्योमकेशस्तु भैरवः सर्वानंद करी देवी सर्वानंद फलप्रदा। ये सर्वानंद करी देवी हैं। मगध की राजधानी पाटलिपुत्र प्राचीन काल में संपूर्ण भारतवर्ष की राजधानी हुआ करती थी।
मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में भगवती की दक्षिण जंघा, दाहिना जंघा गिरा है। यह स्थान विलुप्त हो चुका था। कहाँ दक्षिण जगह गिरा लोग, लोगों को जो है नहीं पता चल रहा था। तो यहाँ सिद्ध साधक हुए, उन्होंने माँ पटन देवी जी का पिंड स्वरूप स्थापना करके वो पंडित आसाराम चौबे जी महाराज ने तंत्र साधक थे और सिद्ध व्यक्ति थे। प्राचीन काल में उन्होंने इनकी पूजा अर्चना जो है पिंडी स्वरूप में, पटन देवी के रूप में प्रतिष्ठित हुई। और यहाँ पर जो है अनाज काल से उन्होंने यह सिद्ध किया कि यहीं इसी स्थान पर भगवती सती का की दाहिनी जंघा जो है गिरी है। यहाँ ही पिंडी स्वरूप भगवती विराजमान है। विग्रह स्वरूप भी महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती विराजमान है। पटना में कहीं पिंडी नहीं है। पिंडी स्वरूप पटन देवी जी यहीं विराजमान है। बड़ी पटन देवी भी हैं, वहाँ मूर्ति स्वरूप पटन देवी जी विराजमान है। पिंडी नहीं है। पिंडी स्वरूप पटन देवी जी इसी सिद्ध शक्ति पीठ में ही विराजमान, क्योंकि वह शक्ति पीठ है, सिद्ध शक्ति पीठ यह है। तो सिद्ध यह है कि यह सिद्ध स्थान यहाँ ही गिरा है, वहाँ केवल विग्रह उनकी है। पिंडी स्वरूपा भगवती यहाँ ही विराजमान है और पिंडी के रूप में और अनंत काल से जो है यहाँ प्रतिष्ठापित है। इनकी पूजा अर्चना करने वाले जो भी मनोकामना होती है, जो भी मन में रखकर माँ के सामने प्रार्थना करते हैं, माँ अवश्य जो है प्रदान करती हैं, उनकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होती है। सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी का जजमेंट है, ब्रिटिश काल का जजमेंट हमारे पास है, उसमें पटन देवी पिंडी का उल्लेख किया गया है, विग्रह पटन देवी का उल्लेख यहाँ का किया गया है। यहाँ जो है शाह आलम जो है दर्शन करने के लिए आए, उन्होंने एक गांव की जमींदारी दिया था। वो जमींदारी शहबाजपुर गोनामा, परगना मनेर, थाना विक्रम, शहर उस समय अजीमाबाद पटना के नाम से विख्यात था, शहर अजीमाबाद के नाम से दर्ज है। यहाँ जो है भगवती के हाथ स्वर्ण, सोने की तलवार, छत्र, मुकुट इत्यादि राजा महाराजाओं ने समर्पित किया है। बहुत से राजा महाराजा, महाराज दरभंगा, अबाबा, टिकारी, जितने भी प्रसिद्ध जो है यहाँ के राजा महाराजा रजवाड़े हुए हैं, उन्होंने भगवती का दर्शन करके अपना आशीर्वाद जो है, इनका आशीर्वाद जो है प्राप्त किया है। बोल पटन देवी मैया की जय।